आज भारत माता का एक सच्चा सपूत चला गया है। वक्त बीतेगा, भारत माँ की कोख से कई और उद्योगपति पैदा होंगे, मगर अब कोई रतन पैदा नहीं होगा। रतन टाटा जी अपने नाम के अनुरूप ही देश और दुनिया के लिए एक अद्भुत रतन थे। मैं भी खुशकिस्मत हूँ कि मुझे भी उनसे मिलने का मौका मिला। दो मौक़ों पर मुझे उन्हें लवली Professional University में आमंत्रित करने का अवसर मिला। दोनों ही मौक़ों पर वो नहीं आ सके, परंतु उन्होंने बहुत ही सम्मानित तरीके से मेरे पत्रों का जवाब दिया। उनकी सादगी में भारत की एक सदी दिखती थी। जीवन भर कभी उन्होंने असूलों से समझौता नहीं किया। व्यवसाय करके कैसे देश का कल्याण किया जा सकता है, उन्होंने देश के सामने ये नज़ीर पेश की। टाटा ट्रस्ट के माध्यम से व अन्य इकाइयों से वो अपनी कमाई का बड़ा भाग जन कल्याण के लिए लगाते थे, विशेष तौर पर शिक्षा में और चिकित्सा में। टाटा सन्स की छियासठ प्रतिशत इक्विटी शेयर फिलैंथ्रोपिक ट्रस्ट में जाती है। आज भारत में टाटा का मतलब भरोसा है, टाटा का मतलब विश्वास है, टाटा का मतलब गुणवत्ता है। इसी भरोसे और विश्वास के लिए टाटा ने अपना पूरा जीवन देश को समर्पित कर दिया। आठ दशक गुजरने के बाद भी उनके तेवर वही थे, उनके भीतर की ऊर्जा वही थी, मगर नियति के आगे सब मजबूर है। नियति ने एक झटके में सब कहानी बना दिया। मैं भारत सरकार से आग्रह करूंगा कि वे देश के रतन, भारत के रतन को भारत रत्न से सम्मानित करें। अगर रतन जी को ये सम्मान मिलता है तो यह सचमुच भारत रत्न का गौरव भी बढ़ाएगा और उनके चाहने वालों की भी एक बहुत इच्छा को पूरा करेगा। उनके चाहने वालों से बस मैं इतना ही कह सकता हूँ कि वो भले ही इस दुनिया से चले गए हैं, मगर वो आज भी हमारे आसपास जिंदा हैं और जिंदा रहेंगे। गौर से देखेंगे तो टाटा को ज़मीन पर भी पाएंगे, आसमान पर भी पाएंगे। सुबह की चाय में, आपकी गाड़ी में, हवाई जहाज़ में और सबसे ज़्यादा आपके भरोसे में, आपके विश्वास में आप उनको पाएंगे। धन्यवाद।